चुनाव आयोग जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान Amarnath Yatra के बाद करेगा। यात्रा एक जुलाई से शुरू होगी जो पंद्रह अगस्त तक चलेगी। चुनाव आयोग ने कहा है कि Amarnath Yatra के बाद वो जम्मू एवं कश्मीर विधानसभा चुनाव के कार्यक्रमों की घोषणा करेगा। इस घोषणा के साथ स्पष्ट हो गया है कि इसी वर्ष चुनाव कराए जाएंगे। आयोग के बयान के अनुसार चुनाव पैनल ने सर्वसम्मति से यह तय किया है कि चुनाव कराने पर विचार इस वर्ष के अंत में किया जा सकता है। आयोग राज्य में पल पल की स्थिति की निगरानी करेगा। सभी जगहों से इनपुट के आधार पर Amarnath Yatra के बाद चुनाव की तारीखों की घोषणा संभव है। देश भर में आज ईद का चांद दिखने के बाद आज दिल्ली एन सी आर समेत पूरे देश में ईद उल फितर का त्योहार पूरे जोश और उत्साह के साथ मनाया जा रहा है। ईद के मौके पर रोजेदारों ने एक दूसरे को गले लगाकर बधाई दी और देश दुनिया में अमन चैन की दुआएं मांगी। सुबह से ही देश भर की मस्जिदों, ईदगाहों में नमाज पढ़ने वालों का तांता लगा रहा। पूरे एक महीने रोजे के बाद आए इस मुकद्दस पर्व का हर रोजेदार को इंतजार रहता है। भारतीय क्रिकेट टीम विश्व कप के अपने पहले मुकाबले में आज दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ मैदान में उतरेगी। ये मैच साउथहैम्पटन में खेला जाएगा। मैच भारतीय समयानुसार दोपहर तीन बजे से शुरू होगा। उत्तर प्रदेश में यातायात नियमों का उल्लंघन करने वालों को अब पहले से अधिक जुर्माना देना होगा। इसके लिए मोटरयान नियमावली उन्नीस सौ अट्ठासी की धारा दो सौ में संशोधन प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। इस प्रस्ताव के जरिए सरकार ने बिना नंबर प्लेट, बिना हेलमेट और बिना ड्राइविंग लाइसेंस के वाहन चलाने जैसे मामलों में जुर्माने की राशि में वृद्धि कर दी है। देश की दिग्गज विमान कंपनी इंडिगो की फ्लाइट ऑपरेशन सेंटर को सोमवार मंगलवार देर रात ईद मुबारक देते हुए Pakistan ने भारतीय विमानों के लिए अपना हवाई रास्ता खोल दिया है। Pakistan के रास्ते सबसे पहले इंडिगो की फ्लाइट ने भारत में प्रवेश किया। आपको बता दें कि बालाकोट पर हमले के बाद Pakistan ने अपनी वायुसेना को भारतीय विमानों के लिए बंद रखा था। दोबारा सत्ता में आने के बाद मोदी सरकार अपना पहला रक्षा सौदा अमेरिका के साथ करने वाली है। भारत अमेरिका से इस साल के आखिर तक सत्रह हजार पांच सौ करोड़ रुपए के नौसेना हेलीकॉप्टर का सौदा कर सकता है। भारतीय नौसेना के लिए चौबीस Lockheed Martin Sikorsky M H sixty R helicopter खरीदेगा, जो anti submarine, anti surface warfare और सर्विलांस में सक्षम है।
देश का बड़ा हिस्सा कल भी लू की चपेट में रहा। राजस्थान के चूरू में अड़तालीस डिग्री सेल्सियस तापमान रिकॉर्ड किया गया। हालांकि कुछ इलाकों में बारिश से लोगों को राहत भी मिली। मौसम विभाग ने आज संभावना जताई है कि आज आसमान में बादल छाए रहेंगे और बारिश होगी। साथ ही बिजली गरजने और चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने की संभावना है। वहीं कई इलाकों जैसे पंजाब, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश और गुजरात के कई हिस्सों में हल्की बारिश हुई है। जम्मू में भी अधिकतम तापमान चालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान पच्चीस डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अमेरिका ने भारत को विशेष तरजीह वाले देशों की सूची से बाहर कर दिया है। ये फैसला आज से लागू हो जाएगा। अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि उन्होंने ये फैसला इसलिए लिया है क्योंकि उन्हें भारत से ये आश्वासन नहीं मिल पाया कि वो अपने बाजार में अमेरिकी उत्पादों को बराबर की छूट देगा। उनका कहना है कि भारत में पाबंदियों की वजह से उसे व्यापारिक नुकसान हो रहा है। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नाम एक पत्र लिखा है। इसमें उन्होंने किसानों के लिए कर्ज माफी के मुद्दे पर विचार करने को कहा है। उन्होंने लिखा है कि प्रधानमंत्री कृषि मंत्री को सुझाव दें कि वो प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में आवश्यक संशोधन करें ताकि उनके आधार पर राज्य सरकार कर्ज माफी के मुद्दे पर विचार कर सके और इसी दिशा में आगे बढ़ सके। इससे किसानों को काफी सहयोग मिलेगा और सुसाइड किए जाने के मामले कम हो जाएंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इक्कीस जून को विश्व योग दिवस से पहले बुधवार को लोगों से योग को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाने की अपील की है। उन्होंने योग के अनेकों फायदों की तरफ ध्यान दिलाते हुए योगासन का एक छोटा वीडियो पोस्ट किया है। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करते हुए लिखा, इक्कीस जून को हम योग दिवस दो हज़ार उन्नीस मनाने जा रहे हैं। मैं आप सबको योग को अपने जीवन का अभिन्न हिस्सा बनाने और दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित करने की अपील करता हूं। योग के फायदे जबरदस्त हैं। यहां त्रिलोकासन का एक वीडियो है। पश्चिम बंगाल में जय श्री राम के नारों के बहाने उठाए गए सियासी बवाल के बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने बीजेपी को शायराना अंदाज में पलटवार किया है। ईद के मौके पर मुस्लिम समुदाय को मुबारकबाद देते हुए ममता बनर्जी ने बीजेपी और नरेंद्र मोदी को निशाने पर लिया और कहा कि डरने की जरूरत नहीं। उन्होंने हिंदू, मुस्लिम, ईसाई के भाईचारे पर भी शायरी कही। ममता बनर्जी ने मुस्लिम समुदाय से कहा कि त्याग का नाम हिंदू, ईमान का नाम मुसलमान, प्यार का नाम ईसाई, सिखों का नाम बलिदान है।
यह है हमारा प्यारा हिंदुस्तान।
प्यारा हिंदुस्तान, इसको रक्षा हम लोग करेंगे, हम लोग इसको छोड़ेंगे नहीं। और जो हमसे टकराएगा वो चूर चूर हो जाएगा, ये तो हमारा स्लोगन है। इसी के लिए हम खत्म करने का पहले कहने चाहूंगी, मुद्दा इतना डरने का बात नहीं है। मुद्दा लाख बुरा चाहे तो क्या होता है।
विश्व बैंक ने अनुमान लगाया है कि अगले तीन साल तक भारत की विकास दर सात दशमलव पांच फीसदी रहेगी। निजी खपत और निवेश बेहतर होने से इसको बल मिलेगा। अगले पांच साल तक स्थिर सरकार रहने से ऐसा संभव होने के चांसेस काफी बढ़ गए हैं। पाकिस्तानी सेना ने एक अभूतपूर्व कदम उठाते हुए इस साल पेश होने वाले बजट में स्वेच्छा से कटौती करने का निर्णय लिया है। ये फैसला ऐसे समय पर लिया गया है जब Pakistan सरकार आर्थिक संकट से जूझ रही है। एक रिपोर्ट के अनुसार वर्ष दो हज़ार अठारह में Pakistan दुनिया में सेना पर सबसे ज्यादा खर्च करने वाले देशों में बीसवें स्थान पर था।